जॉर्ज बर्नार्ट सौ नॉबल पुरस्कार शाहित विजिता महान नाटककार कुसल राजनिति की मानवतावादी व्यक्ति थे आये जानते हैं उनके कुछ प्रेरक विचार विवेकी व्यक्ति खुद को दुनिया के हिसाफ से ढाल लेता है और विवेकी व्यक्ति इस कोशिस में लगा रहता है कि दुनिया उसके हिसाफ से ढाल जाये इसलिए सारा विकास और विवेकी व्यक्ति पर निर्वर करता है जिन्दगी खुद को खोजने के बारे में नहीं है, जिन्दगी खुद को बनाने के बारे में है बेथर होगा कि आप अपने आपको साफ और उज्वर लगें आप वखिर की है जिसके माध्यम से आपको दुनिया को देखना चाहिए मौन तिरसकार की सबसे उत्तम अविवेक्ति है जब कोई आदमी कहता है कि पैसा कुछ भी कर सकता है तो साफ हो जाता है उसके पास बिलकुल नहीं है जिन चीजों के बारे में ज्यादा तर लोग जानना चाहते हैं वो अक्सर उनके किसी काम की नहीं होती संभावनाएं कई है कई है जब हम एक वार प्रतिक्रिया नहीं त्रिया करने का निश्चे कर ले हर असफलता के साथ मेरी प्रतिष्ठा बढ़ जाती है एक खुसाहाल पडिवार कुछ नहीं बस स्वर्ग से पहले का स्वर्ग है वह जो कर सकता है करता है जो नहीं कर सकता वह सिखाता है बस वही करो जो करना चाहिए यह खुसी नहीं हो सकती है लेकिन यह मांता है यह वास्तव में एक बुद्धिमान व्यक्ति की निसानी है जो आकरों से प्रभावित होता है पडिवर्तन के बिना प्रगती असंभव है और जो अपनी सोच नहीं बदल सकते वे कुछ भी नहीं बदल सकते कलतिया करते हुए बिताया गया जीवन बिना कुछ किये बिताये गये जीवन की तुल्ला में न सिर्फ अधीक सम्मान जनक है बलकि अधीक उप्योगी भी है जूटे ज्यान से सावधान नहीं या अज्यानता से भी अधीक खतरनाक है हमें अपने अतीत को याद करने से नहीं बलकि अपने भविस के जिम्मेदारी से बुद्धिमान बनाया जाता है मुझे अपने लिए नहीं दूसरों के लिए जीना है यही मध्यमबर ये ने दिखता है जब कोई मुर्ख आदमी कुछ ऐसा कर रहा होता है जिससे उसे सरम आए तो वो हमेशा करता है ये उसका करतब है जब मैं छोटा था मैंने देखा कि जो मैंने दस काम किये उनमें से नौव सफल थे इसलिए मैंने दस गुनाधिक काम किया कि पुरुस अपने अनुभव के अनुपात में बल्कि अनुभव करने की अपनी छमता के अनुपात में बुद्धिमान होते हैं कभी सूरों के साथ कुस्ति मतलरिये आप गंदे भी होते हैं और सूर को इसमें मजा भी आता है सत्ता व्यक्ति को फ्रस्ट नहीं बनाती, हलाकि यदे मुर्क सत्ता में आ जाते हैं, तो ये सत्ता को फ्रस्ट बना देते हैं कुछ भी करने योगी नहीं है, जब तक की उसके परिणाम गमेर ना हो पैसो की कमी सभी पुरायों की जड़ है एक आदमी आपको तब तक कुछ नहीं बताता जब तक आप उसकी बात का खंडन ना करे एक मात्र सेवा जो वास्तव में एक मित्र कर सकता है वो है आपकी महान्चवी दर्शाने वाले दर्पन को दिखा कर आपके सहास को बनाए रखना एक सजन वक्ति वह है जो दुनिये से जितना लेता है उससे अधिक देता है सच्चा होना खदरनाक है जब तक कि आप मुर्ख भी ना हो दुनिया में सबसे दुखत बात है कि एक प्रतिवाशाली वक्ति है जो सम्मानित वक्ति नहीं है सफलता कभी गलती ना करने में नहीं है बलकि एक ही गलती को दूसरी बार ना करने में है हम खेलना इसलिए बंद नहीं करते हैं कि हम बुड़े हो जाते बलकि हम खेलना छोड़ देते हैं इसलिए बुड़े हो जाते हैं अपने दुख भरे पल रेत में लिखो, अपना अच्छा समय पत्थर में लिखो Thank you for your valuable time